नमस्कार दोस्तों आप शुबी का बहुत बहुत शुवाखते दोस्तों केशे हैं आप शुबी उम्मिद करते हैं कि मता अवगत कराने वाले हैं जिहां दोस्तों जिनें शुन कर आप भी कहेंगे कि धन्य हो माता लक्ष्मी धन्य हो भोले नात और धन्य हो हमारे इस्ठदीव जिन्हों ने हमें इतने अच्छे मुखे दिये जिहां दोस्तों हम आप आप शुबी को बता दें कि जो खुशकवरी अब आप शुबी की जुनकाल में आपको प्राप्त होने वाले हैं दोस्तों वाकई में ये आपके लिए कल्पनाओं में बहने की बात होगी जिहां दोस्तों आप यकीन तो यह बहुत यदा मेहत्पुरूंगे हर एक मुर्षकिल प्रस्तितियों में यहां ज्यान के बाद आपका शाथ देगा तो दोस्तों सभी बातें बहुत यह गहरी तरीकेश में आपको बताने करने वाले हैं तो दोस्तों कूल मिलाकर करें तो आज कर यह वीडियो गरह गोचर परनिवीत आप शुवी की जीवन से लिकरिए बहुत यदा लाप प्रद होंगी इन्हें अंत तक देखना आपका दायत होगा जया दोस्तों तो आपको इनके किरपा प्राप्त होगी जिनुक दोस्तों आप शबी को बता दें कि आज शाम श्याप शिव की जुनकाल में मालक्षमी और भुलिनाथ बहुत यह अच्छा परिवर्तन करने वाले हैं जया दोस्तों दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गरहों की बदलती चाल में जब भी इश्वर का शुरबा देंगे तो दोस्तों शुलब इस नाकूस हाँ धा हिक हमारा भक्त ने हमारे शब्स भाराद यह दोस्तों इस लेगा धर्ति पर श्वीılar को भेंग जया है उनकी गटना उपनीकर शही करते हैं जयक्तों तो दोस्तों दल्थ ढर्ति पर आप शेंचां और यह उद्चांकर झ जो आपको भगवान ने दिशा दिया है इनमें दोस्तों बहुत गहरी त्रिकिश्य आपको काम करें जो उपारें की इस् homem Müедь कर एक बाद ने जाते हैं तो दोस्तों इनमें आपको कौंसी विश्य का गोषातने हे होılे और दोस्तों आश्राम से ये दो गठा आपक लिए ही कि दूस्टों साम से तो आपको बहुत लाब की प्राप्त होगी ब्रेंद दोस्तों कहते हैं कि बेठे-बेठे राजया बन जाएंगे तो ये बाते सुन्ने में ही अच्छे लगते हैं जब दोस्तों बातों को बताने वाले दोसों सभी बाते हैं आप ध्यान सुनिएगा त बात करते हैं शुरुवात करते हैं जीवन की एक सबसे बड़ा शच की बारे में जे दोसों हम आप शुब को बता दे कि भगवान शुरी किष्ण कहते हैं एगर भूल से भी कभी आपको गर्व हो जाए कि मेरे बिना तो यहां काम चल ही नहीं शकता तब आप अपने घर की दि अनकोई जीव कभी भूखा नहीं मरा और इंशान का जो पेठे कभी नहीं भरा जिया दोस्तों यह बातों में अगर आपको शुर्चाई लगे हो बगवान शुरी किष्ण का ज्यान अगर आपको पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुदाए कि जरूरी क करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स निक दें मुझे श्रीकिष्णार रादे रादे तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि आज शाम से गरों की जो बदलती चालों की बोली रात और मालक्षमी के जो प्रवल शुभीयों का निर्मान होगा आप शुभी की कुंडली होने से यश में आप खुद को हर मोके पर शक्रिय अवस्था में पाएंगे जिसके चलते आपकी काम करने की जो है समझ में निखाराएगा और आप हर कारियों को शमय से पहले पूरा करने के लिए तयार रहेंगे वह दोस्तों इन दुनों में अगर आपकी नेगेटिव के लेकर बात करें तो शमय वह फिर परिस्ति को देखते हुए आपको कारे करना चाहिए अपने घर परवार के सदस्यों पर पूर्ण विश्वास करते हुए आपको यश में कारियों को पूरा करना चाहिए माता-पिता ते संबंद मदूर बनाए रखने की प्रयाश करें तथ जो इस्तितियां आपके लिए अभी विप्रित लग रही है उनमें आप अपने लिए शकार्तमग जो है फल ढूंड पाएंगे लेकिन कुछ शमस्याएं हैं जिनको हैंडल करने में सक्षम नहीं रहत पाएंगे तो अपनी कोशिशों को थोड़ा और तेज करें और को देखेंगे और उनसे संतुष भी यश्म में रहेंगे दोस्तों यह समय है कार छेतर के रिए इसमें बहुत ही उत्तम रहेगा इस दोरण आप मल लगाकर अपने कार्यों को पूरा करेंगे आप सही उजनाय बनाएंगे और सही दिशा में आगे अपना कदम बढ़ाएंग उनमें शफल भी आप यश्म में हो सकते हैं केवल आप यश्म में पर्यास जाली डखें वजिस्तों इन दिरों में आपकी लव लाइप को लेकर बात करें तो आपकी प्यार की रिष्ते में एक जादुई एसास चारा है इसकी खुब सुरुत्ति आप यश्म में जो है बन रहे हैं या फिर कोई अध्यात्मिक आप पुस्तक यश्म में पढ़ सकते हैं दोस्तों यह जो है समय है अनामश्य रूप से किसी पर आप अधिकार जमने का प्रयास बिल्कुल ना करें इसे जो आपकी रिष्ते पर इनका सरप्र सकता है और आपका रिस्ता यश्म में तो दोस्तों इनका आप यश्म में खाज द्यान रखें वह जो जो शमय है आपके लिए दिन है कंधों में तकलिफ या फिर दर्द हो शकता है दोस्तों इन दिनों में शंतान के स्वास की समस्या भी उत्पन हो शकती है दोस्तों यश्म में आपका जो है भागिशाली रंग रहेगा आश्मानी और भागिश्टाली अंक रहेगा नौ वह दूस्तों यश्मी ओफिस में आपकी श्रीजनात्मक्ता की खूब परशन सा होगी और आपको परतिष्ठा भी मिलेगा आप अबने श्रीष्ट प्रेतनों द्वारा काम करेंगे प्रतु आपका जो मूड है यश जिस्ते पहुंचते यश्मी आपका काम खराब हो सकता है इसलिए दूस्तों यश्मी आप अपने गुस्य पर कंट्रोल करें अपने वाइन पर जो है यश्मे संयम रखें गिनेट जी भी आपको यश्मी दिल दिमाग को काबूर में रखने की शला देते हैं वह दूस्तों आपके भागी को परभाजशित करता है अपने उपर भरुशा रखने से आप निस्चित रूप से लंबे श्मित तक सकाप्मक परिणाम प्राप्त करेंगे गिनेजी प्रेरित करते हुए कहते हैं वह दूस्तों यश्मी आपकी पारिवर्वर्ग जीवन की बात करें तो आपका दिल तेजी से धड़क नहीं लगीगा आप उसे अपनों तोफा दोवरा गदगद कर सकते हैं दोस्तों यह श्में आप पहले पीर की चाहतों को जाने यह दिया आप उसके साथ एक जो है दिर्ग कालिक परतिबत्ता बनाना चाहते हैं तो दोस्तों यह जो श्में है आप अपनी जो है साथी का पसंद या फिर नापसंद का ख्याल रखें गिनेज जी ऐसा कहते हैं वह दोस्तों यह श्में आपकी आर्थी किस्तिति के उलेकर बात करें तो भागे आपके वित्ति मामलों पर भागी शाली रहेगा खर्चों के प्रति आपका जो सकार्तमक दि लिए तत पर रहेंगे भागे की देवी आप पर महरमान हैं दोस्तों आपका मूड एक उंचा जो है श्विंग लेगा और स्वास्त यसमें ठीक रहेगा मैं दूस्तों यसमें अधिकारिक और मन भालाने वाली मरंजक यात्राएं आपके लिए शुखत और उप्योगी आधन नीब़ते हैं यह इसकी जरुरत होगी दोस्तों यसमें आपके दोस्तिया फिस्त्रयोगी कोई बढ़ियायोजना बना कर आपके इन दिनों को खुश्रुमा कर देगा यह समया इप कोई दिल टूटने से बजा सकते हैं दोस्तों काम काच की मोर्षे पर आपकी जुए होगा वह दोस्तों यह आपकी पीलेग चावल बनाकर गरिबों कौँ बाटे से जवह आपकी यश में आर्थिक इस्तिति है या फिर पहले शुटी जो थी उनसे आप शुट करा पाना चाहते हैं तो दोस्तों इन उपायों को ज़रू करें फिलेग चावल बनाकर घबरिबों म में शंकर से पस्टने के लिए राहु और कितु ही जमयदार होते हैं इसे में दोस्तों येस्ट में आपको काला और शफेद अर्थास वेख कंबल में दो रंग होना चाहिए नहीं होना चाहिए । दोल नंगी कंबल को अक्यष बार खुद पर शाले होंगे शाधी दोसों और एश्य दिख जानकारें के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक से दिख लाइक करें शेयर करें धन्य वाद